स्टॉक जरनी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त अभी शेक शर्मार दोस्तो फिर से लेकर आगया हूँ शांदार बाइंग की अपॉर्चनिटी आपके लिए दोस्तो आज की जो दिगज कंपनी है वो आटो सेक्टर की नंबर वन कंपनी कही जाती है और मार्केट केप के दिए हम बात करें तो एक लाग करोड से भी उपर का शांदार इनका मार्केट केप हो जाता है दोस्तो हम बात कर रहे हैं नन अदर दैन दिगज कंपनी टाटा मोटर्स के बारे में दोस्तो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स और मैं कहूं बड़े जो दिगज है मोतिला लुस्वाल जी उन्होंने इसका टार्गेट जो है वो शांदार बता है और इन्होंने बता है कि जल्द ही ये 415 के जो लेबल है उनको क्रॉस करता हुआ नजर आएगा तो दोस्तों बिना टाइम विष्ट के हम discuss कर लेते हैं इसके चार्ट के बारे में दोस्तों ये डियम टाटा मोटर्स का चार्ट देखें तो ये देखिए डेली चार्ट हमने ये टाटा मोटर्स का लगा हुआ है और आज के दिन यानि की हम बात कर रहे हैं दोस्तों ये देखिए मैं हम बात कर रहे हैं 27 अपरेल को और 27 अपरेल को ये 302 रुपे पर ट्रेड करता हुआ हमें देखा और दोस्तों एक अच्छी खासी बाइंग की अपर्चुटी आज के दिन इसमें बनती हुई नजर आ रही है दोस्तों ये दिया मैं इसका हाई देखे तो करीबन कुछ दिनों पहले इसने खाई बनाया था 348 रुपे का उसके बाद से लगाता है ये जो स्टॉक है वो गिरता हुआ नजर आ रहा था और इसने एक लो बना दिया था करीबन दोस्तों 286 रुपे 50 पैसे का और यही इसका एक स्टॉंगली सपोर्ट के तोर पर ये जो प्राइस है वो काम कर रहा है 286 रुपे और दोस्तों हमारे साब से आपको यदि आप स्टॉप लॉस की बात करें तो एक स्टॉंगली स्टॉप लॉस जो है वो आप लगा सकते हैं दोस्तों 291 रुपे पर यहाँ पर आप एक अच्छा का सा स्टॉप लॉस इसमें लगा कर चल सकते हैं और दोस्तों आप यकीन मानिए कल के दिन एक शांदार उचाल आपको इस स्टॉप में जरूर देखने को मिल जाएगी तो यदि हम बात करें इसके वीकली चार्ट के उस्तों तो वीकली चार्ट पर यह देखिए इसने एक लो लगाया था दोस्तों और देखिए एक रैड केंडल के उपर इस वीक की केंडल जोई ग्रीन बुलिश केंडल बनती हुई दिख रही है जो की साफ संकेत दिखा रही है दोस्तों कि यह अब उपर जाने वाला है यह स्टॉक और अच्छी खासी मूव इसमें चल्द ही देखने को आपको मिल सकती है तो दोस्तों हमारे सबसे चार्ट पैटरन पर तो अच्छा खासा स्टॉक यह खारा उतरता है और अब बात करें इसके फंडामेंटल्स की दोस्तों अच्छे खासे फंडामेंटल्स इस स्टॉक के बनते हुए नजर आ रहे हैं और बड़े-बड़े जो एनलिस्ट हैं वो भी इसमें बाइंग की रेकमेंडिशन देते हुए न देखिये हम बात करें इसकी सेल्स की तो लगातार quarter quarter इस stock में जो sales हैं वो बढ़ती हुई नजर आ रही है यदि कि उस तो September और December की quarter के यदि हम comparison करते हैं तो अच्छी खासी growth जो है वो sales में देखने को मिल रही है यदि बात करें other income में तो other income में भी साफ इजाफा देखने को मिल रहा है total income में भी बड़ोतरी होती हुई दिख रही है और यदि बात करें net profit दोस्तो net profit शांदार इस quarter का हमें देखने को मिला है और अच्छी खासी movement net profit में देखने को मिल रही है उस तो यदि बात करें हम इसमें share holding patterns की तो जो की बढ़कर हो गई है 46.41% दोस्तो प्रमोटर्स को बिलकुल भरोसा है इस stock में कि जल्दी इसमें एक अच्छा खासा move आने वाला है तो हमारे यदि हम बात करें जोस्तों suggestion की तो बिलकुल इस stock को आप न चोड़ें इस समय एक अच्छा खासा move आपको इस stock में देखने को मिल सकता है यदि आप इसमें target के बात करें तो recently target हम इसमें बताएंगे 330 रुपे दोस्तों जल्दी आपको 330 रुपे के जो level है उनको cross करता हुआ दिख जाएगा तो हमारे सबसे इसका target 330 रुपे होने वाला है और suggestion में है आपको यही बताना चाहेंगे दोस्तों बिलकुल यह दिया आपने इसको अपने portfolio में add ना किया हो तो 5-10% total portfolio होगा आप इसमें जरूर निवेश करें लॉंग टर्म में शांदार मुनाफ़ा आपको यह जो stock है वो बना कर देने वाला है दोस्तों यह बताने के लिए हमने वीडियो नहीं थी अधिया आपको हमारे वीडियो बसंदाती हैं तो फ्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और इसी प्रिगार की शांदार जो buying की opportunities होंगी हम लगते रहेंगे आपके लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद